Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही कॉमन प्रॉब्लम जो बहुत बार आपको देखने को मिलती है, थायराइड की गांठ और गले की गांठ, थायराइड प्रॉब्लम जिसको बहुत सारे नाम से लोग जानते हैं। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, सबसे पहले जानेंगे व्हाट इज़ goitre, क्या है थायराइड की गांठ। दोस्तों, जैसे आप सबको पता है, थायराइड एक यहाँ पे गले में जो है मिड लाइन पे एक करीब एक छोटी सी तितली नुमा एक ग्रंथि होती है, जिसका करीब करीब 25 से 30 ग्राम जो उसका वजन होता है। हमारे बॉडी की बहुत सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़, बहुत सारी जो है क्रियाओं को वो अपने जो हार्मोन होता है थायरोक्सिन हार्मोन के थ्रू कंट्रोल करती है। दोस्तों, थायराइड की जो गांठ है वो क्या है? थायराइड में बहुत बार क्या होता है कि यहाँ जो उसकी स्वेलिंग है उसके अंदर जो है अंदर जो थायराइड की जो लोब है, थायराइड में दोनों तरफ दो लोब हैं और बीच में वो जुड़ी हुई होती है एक पिरामिड जिसको हम बोलते हैं, इस्थमस जो पार्ट होता है उससे दोनों जो है उसकी लोब जुड़ी हुई होती है। अब उसमें किसी कारण से वो स्वेलिंग आ जाती है तो पेशेंट जब उस चीज़ की कंप्लेंट करके जब डॉक्टर के पास जाता है तो दोस्तों उसका जो डायग्नोसिस बनाया जाता है वो उसके लिए एक दो चीज़ें हैं, दो टेस्ट होते हैं। एक होता है ब्लड टेस्ट, थायराइड टेस्ट, जिसको हम T three, T four, T S H के नाम से जानते हैं, thyroid function test T F T. दूसरा है दोस्तों एक यूएसजी नेक, सोनोग्राफी जो है वो नेक की पूरी कराई जाती है जो स्वेलिंग है उससे, जिससे हमें दो चीज़ का पता लगता है। पहला जो ब्लड टेस्ट है दोस्तों, उससे ये पता लगता है कि जो हमारी थायराइड की जो ग्रंथि है उसमें जो हमारे को शरीर को जो हार्मोन जितना बनना चाहिए वो बन रहा है या नहीं बन रहा है। वो हमें टी थ्री, टी फोर और टी एस एच हार्मोन से, जो टी एस एच हार्मोन की वैल्यू अगर बढ़ी हुई आ रही है नॉर्मल से ज़्यादा, ये इंडिकेट करता है दोस्तों कि हमारे शरीर में जितने हार्मोन चाहिए वो नहीं बन रहा, तो हमें ऊपर से उसकी रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है। और उस हार्मोन की जो है वो पूर्ति करने के लिए वो थायराइड जो है वो एक्सिस मात्रा में बढ़ जाती है, उसमें स्वेलिंग हो जाती है, वो बड़ी हो जाती है, जिसको हम गोइटर बोलते हैं। दूसरा जो हम सोनोग्राफी कराते हैं दोस्तों, उस सोनोग्राफी में हमें ये पता लगता है कि जो हमारी थायराइड जो ग्रंथि है उसमें कौन से हिस्से में जो है उसमें ट्यूमर है, कौन से हिस्से में वो स्वेलिंग है, राइट में है, लेफ्ट में है, दोनों में है, मिड में है, कितनी उसकी साइज है, उसके अंदर अंदर कोई फ्लूइड भरा हुआ है या वो सॉलिड है। तो इन सब चीज़ों का उसको हमारे को जो है वो सोनोग्राफी से हमें पता लगता है। दोस्तों, नेक्स्ट इम्पोर्टेंट थिंग मैनेजमेंट, क्या इसका मैनेजमेंट है, इसका ट्रीटमेंट क्या है। दोस्तों, थायराइड की जो गांठ है या थायराइड की जो स्वेलिंग है, ये एक ऐसी समस्या है यूजुअली इसमें पेन नहीं होता और पेन नहीं होने के कारण बहुत बार हमने देखा है कि जो पेशेंट है इसको हल्के में ले लेता है, या बहुत बार कोई आरएमपी है या जिसको पता नहीं होता वो गलत सलाह भी किसी कारण से दे देते हैं कि ये तो आपको पेन नहीं कर रही, आपका क्या दिक्कत है इसमें, ठीक है अभी चलते रहो चलते रहो। नहीं दोस्तों, आप उस चीज़ को अच्छे से समझना चाहिए। सबसे मेन जो आपने थायराइड का टेस्ट कराया है उसमें अगर आपके हार्मोन नॉर्मल है, आपका थायराइड टेस्ट बिल्कुल नॉर्मल आया है, इसका मतलब आपका जो ये प्रॉब्लम है, ये जो अंदर जो ट्यूमर है, ये जो गांठ है, इसका सर्जिकली मैनेजमेंट होगा। क्योंकि अगर मान लो आपकी ये स्वेलिंग अगर मान लो पाँच या छः दिन से ही है और पेनफुल है, तो बहुत बार क्या है, जिसको हम थायरोइडाइटिस वायरल या बैक्टीरियल जो इन्फेक्शन होता है वो तो अमूमन क्या है एंटीबायोटिक और जो है एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिकेशन देने से सात से दस दिन में सबसाइड हो जाता है। बट पेन भी नहीं है, थायराइड का टेस्ट जो है आपका वो भी नॉर्मल है, सोनोग्राफी में आप में ट्यूमर आ रहा है या गांठ आ रही है, तो दोस्तों उसका मैनेजमेंट थायराइड सर्जरी से ही पॉसिबल है। उससे हमें दो फायदे हैं। पहला कि जो हम सर्जरी कराते हैं उससे वो जो पार्ट है जिसमें ट्यूमर है उसको निकाल दिया जाता है, उसका हिस्टोपैथोलॉजिकल एनालिसिस हो जाता है, हमें ये पता लग जाता है कि इसमें कोई कैंसर तो नहीं है या ये नॉर्मल है, और आगे जो है आने वाले जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उससे आपको बचा जा सकता है। दोस्तों, बहुत बार पेशेंट्स का एक क्वेश्चंस होता है कि अगर मेरी थायराइड निकाल दी जाएगी तो मेरे को हमेशा ज़िंदगी भर गोली लेना पड़ेगा। दोस्तों ऐसा नहीं है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर आपको जो है वो एक तरफ का आपका जो थायराइड निकाल दिया गया है और बहुत बार क्या है जो दूसरी तरफ की थायराइड है उससे आपका काम लाइफ लॉन्ग चलता रहता है। और बहुत बार क्या होता है कि पूरी थायराइड भी निकाल दी जाती है, उसके बाद में आपको एक गोली है जो वैसे भी लेनी है आपको पड़ती है ज़िंदगी भर थायरोक्सिन हार्मोन की पूर्ति करने के लिए, लेकिन वो थायराइड जो है वो डिजीज्ड होती है, पैथोलॉजिकल होती है, इसलिए उसको निकालना ज़रूरी है। सो दोस्तों, कभी भी अगर आपको थायराइड की कोई समस्या है, थायराइड की कोई गांठ है, थायराइड की कोई स्वेलिंग है, तो उसको कभी भी साधारण नहीं लेके उसका उचित जो है वो आपको जो है डॉक्टर को दिखा के उसका टेस्ट और आगे उसको जो है मैनेजमेंट आपको प्रॉपर कराना चाहिए। So I think and this information is useful for you and you can share this information to your family and friends just to create more awareness about the thyroid problem in the society. And if you have any uh, questions or query regarding the thyroid problem, you can ask in my comment box and uh, then uh, I reply uh, and then you can ask the more questions. Thank you.